जय हिंद साथियों, मैं प्रबल आप सभी का आपके अपने परिवार Prepkar में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे, जबरदस्त होंगे, बेहतर तरीके से आप लोग अपनी पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। आपको पता है कि आपके पेपर में एक राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित सवाल या कभी टाइगर रिजर्व से रिलेटेड सवाल, इस प्रकार के सवाल संरक्षित वनों से संबंधित सवाल कहीं ना कहीं पूछ दिए जाते हैं। तो हमने सोचा कि क्यों ना एक क्लास में जितने भी महत्वपूर्ण 2020 और 2021 में जितने भी चर्चा में आपके राष्ट्रीय उद्यान रहे हैं उन सभी और टाइगर रिजर्व जो रहे उनको क्यों ना एक ही क्लास में हम लोग खत्म कर दें, थोड़ा सा आपके आई कांटेक्ट के साथ साथ। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा सवाल क्या पूछा जाता है। सवाल सीधे तौर पे यही पूछा जाता है आपके पेपर में कि कौन सा टाइगर रिजर्व या कौन सा राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में स्थित है। और यह भी सवाल पूछा जा सकता है कि आखिर में ये 2020-21 में किस लिए चर्चा में थे। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं भीतरकनिका टाइगर रिजर्व का। कौन सा डिस्कस कर रहे हैं हम लोग? भीतरकनिका टाइगर रिजर्व। जब हम भीतरकनिका टाइगर रिजर्व की बात करते हैं तो ये कौन से राज्य में स्थित है भाई? ओडिशा राज्य में स्थित है। अब ये 2020-21 में चर्चा में क्यों था? आप लोगों ने चक्रवात का नाम सुना होगा, साइक्लोन का नाम सुना होगा, जिसको यास के नाम से जानते हैं। तो यास चक्रवात यास के कारण उद्यान को काफी नुकसान हुआ था, जिसके चलते फिर से यह भीतरकनिका टाइगर रिजर्व आपके चर्चा में था। तो हो सकता है कि आपके पेपर में सवाल पूछ दिया जाए कि भीतरकनिका टाइगर रिजर्व आपके कहां पे स्थित है, तो बिना सोचे समझे आंसर बता देना ओडिशा। चर्चा में क्यों है कि यास तूफान के कारण, कारण इसको भी नुकसान झेलना पड़ा था। दूसरा देखिए आप लोग, सबसे पुराना टाइगर रिजर्व आप सब लोग जरूर जानते होंगे, जिम कार्बेट national park. किसके बारे में भाई? जिम कार्बेट national park. किसके बारे में? Jim Corbett national park. जब हम जिम कार्बेट national park की बात करते हैं, जब हम जिम कार्बेट national park की बात करते हैं तो ये भारत के उत्तराखंड में स्थित है। अब ये बात है कि चर्चा में क्यों है, तो इसका नाम बदल के अब क्या रख दिया गया है, रामगंगा national park करने की योजना आपकी है। तो जिम कार्बेट national park का नाम चेंज कर क्या किया जा रहा है भाई? रामगंगा national park किया जा रहा है। क्या किया जा रहा है भाई? रामगंगा national park यानी जिम कार्बेट national park का अब नाम चेंज हो जाएगा और नाम चेंज हो जाने के बाद इसका रामगंगा हो जाएगा। इसको लेके चर्चा में है। तो जिम कार्बेट national park आपके कहां पे स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। अब आ जाता है हाथी रंग, काजीरंगा national park, जो गेंडे के लिए जाना जाता है। तो काजीरंगा national park ये कहां पे स्थित है? असम। अब आपको समझने की जरूरत है कि ये क्यों एग्जाम, अ, मतलब आपके चर्चा में है। तो यहां से एक सवाल बनेगा, सवाल ये पूछा जाएगा कि सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला, सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है?
भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? अगर आपसे सवाल पूछेगा तो बिना कुछ सोचे समझे सीधे तौर पे बता देना असम के काजीरंगा national park, जहां पे सबसे पहले सैटेलाइट फोन एस्टेब्लिश किया गया है। तो सैटेलाइट फोन से एस्टेब्लिश लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है भाई? तो आंसर क्या हो जाएगा? असम का काजीरंगा national park हो जाएगा भाई। अब सवाल देखिए भाई, अब आ जाता है रणथंभौर टाइगर टाइगर रिज़र्व, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिज़र्व और मुकुंदरा टाइगर रिज़र्व। इन तीनों के तीनों टाइगर रिज़र्व की बात करें हम, चाहे हम रणथंभौर टाइगर रिज़र्व की बात करें, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिज़र्व की बात करें या मुकुंदरा टाइगर रिज़र्व की बात करें, ये तीनों के तीनों टाइगर रिज़र्व आपकी कहां पे स्थित है भाई? तो भारत के राजस्थान में स्थित है। और क्यों चर्चा में? तो राजस्थान सरकार ने तीनों टाइगर रिज़र्व को एक साथ जोड़कर एक टाइगर कॉरिडोर को विकसित कर रही है। राजस्थान जो सरकार है, ये तीनों जो अलग अलग आपके टाइगर रिज़र्व है, अलग बात है कि अभी भी ये राजस्थान में ही है, बाद में भी राजस्थान में होंगे, लेकिन अभी तीनों टाइगर रिज़र्व को जोड़ के एक टाइगर कॉरिडोर बनाने की बात राजस्थान सरकार ने किया है और राजस्थान सरकार इसको डेवलप करेगी। इन तीनों टाइगर रिज़र्व का नाम याद रख लीजिएगा, रणथंभौर टाइगर रिज़र्व, राम रामगढ़ विषधारी टाइगर रिज़र्व और मुकुंदरा टाइगर रिज़र्व। आपने बोला कि ठीक है। अब आ जाता है पन्ना बायोस्फीयर रिज़र्व, यह मध्य प्रदेश में स्थित है। कारण है कि यूनेस्को के संरक्षित जैव मंडलों के वैदिक नेटवर्क में शामिल होने वाला भारत का बारहवां बायोस्फीयर बन गया है रिजर्व, कौन सा? पन्ना, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। अब आ जाता है बांधवगढ़ टाइगर टाइगर रिज़र्व, ये कहां पे स्थित है मेरे प्यारे साथियों? मध्य प्रदेश में। चर्चा का कारण क्या है कि भारत का पहला hot air balloon wild life safari की शुरुआत इसमें करी गई है, जिसको बांधवगढ़ टाइगर रिज़र्व के नाम से जाना जाता है। और ये कहां पे स्थित है भाई? मध्य प्रदेश में स्थित है। ठीक है भाई, सवाल देखिए, पीलीभीत टाइगर रिज़र्व, कौन सा टाइगर रिज़र्व भाई? पीलीभीत टाइगर रिज़र्व। कौन सा टाइगर रिज़र्व मेरे प्यारे साथियों? पीलीभीत टाइगर रिज़र्व। तो ये कहां पे पीलीभीत आप लोगों को पता है उत्तर प्रदेश में। चर्चा का कारण क्या है कि बाघों की आबादी को दुगुना करने के लिए टी इंटू टू अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार इसको मिला है भाई। इसको एक अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार मिला है भारत के, आपके समझिएगा, आपके अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार इसको मिला है किसके लिए? तो बाघों की आबादी को दुगुना करने के लिए पीलीभीत टाइगर रिज़र्व जो उत्तर प्रदेश में स्थित है उसको क्या मिला है भाई? एक आपके पुरस्कार अंतरराष्ट्रीय स्तर का मिला है। पक्के टाइगर रिज़र्व अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। कारण क्या है कि फॉरेस्ट स्टाफ को कोविड 19 के खिलाफ बीमा कवर देने के लिए चर्चा में रहा है, इसलिए ये बहुत ही ज्यादा फेमस है। जिम कार्बेट टाइगर रिज़र्व उत्तराखंड में पहली बार महिलाओं को गाइड के तौर पर नियुक्त करने को लेकर चर्चा में है, यानी पहला ये राष्ट्रीय पार्क है जिसमें महिलाओं को गाइड के रूप में आपके नियुक्त किया गया है, Jim Corbett national park. Kaziranga राष्ट्रीय उद्यान मैंने बता दिया, भारत का एकमात्र गोल्डन टाइगर, भारत का एकमात्र गोल्डन टाइगर जिसका नाम काजी 106F इसी national park में देखा गया। तो अगर आपसे सवाल पूछा जाएगा कि काजी 106F जो एकमात्र भारत का गोल्डन टाइगर है कहां पे देखा गया, तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपके असम में स्थित है। तो ये दसों के दसों राष्ट्रीय उद्यान आपको समझना है और आपको बेहतर तरीके से एक दो बार रिवीजन करना है। आपको ये क्लास कैसी लगी आप जरूर ऑफलाइन कमेंट में करिएगा। जितने भी बच्चे लाइव देख रहे हैं आप सभी साथियों से रिक्वेस्ट है कि एक बार इस सेशन को जरूर लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करेंगे। छह बजे करंट अफेयर और आज से स्टार्ट हो रही है सात बज के पंद्रह मिनट से प्रबल एक्सप्रेस स्टैटिक जीके। तो सात बज के पंद्रह मिनट प्रबल एक्सप्रेस स्टैटिक जीके में आपका इंतजार रहेगा। छह बजे नितिन सर की करंट अफेयर की क्लास में जुड़ना ना भूले। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच, जय हिंद साथियों।